Good morning class third. Open your science book and open page number 41. Page number 41 निकालिए आप। बच्चा पेज नंबर 41 में था आपका बर्ड्स एंड their foods, यानी कि चिड़ियाएँ और उनका भोजन, पक्षी और उनका भोजन। आपने इस प्रकार से पढ़ा था कि पक्षी किस किस प्रकार से होते हैं, वो कैसे उड़ान भरते हैं। What's makes a birds fly, पक्षी किस प्रकार से उड़ते हैं। फिर इसमें आपने पढ़ा था कि पक्षी होते हैं उनकी मसल्स किस प्रकार से होती है, बोन्स किस प्रकार से होती है। आपने ये भी पढ़ा था कि जो बर्ड्स होती हैं उनकी शेप क्या होती है, बोट यानी कि नाव के प्रकार की होती है, जो उनको आसानी से उड़ने में मदद करती है। और बर्ड्स के टू टाइप्स के फीदर्स होते हैं, एक होता है डाउन फीदर्स, एक होता है फ्लाइट फीदर्स। और आपने इसमें पढ़ा था कि जब चिड़ियाँ उड़ती हैं तो उनकी दो तरह के उनके विंग्स के परफॉर्म होते हैं, जो पंखों के परफॉर्म दो टाइप के होते हैं। एक होता है अप स्ट्रोक यानी कि जब वो ऊपर की तरफ चढ़ते हैं, दूसरा होता है डाउन स्ट्रोक जब वो नीचे की ओर आते हैं। फिर इसमें आपने पढ़ा था अलग अलग प्रकार के बर्ड्स की क्या होती है, उड़ान भी अलग अलग प्रकार की होती है। Birds which fly over long distance, कुछ पक्षी ऐसे होते हैं जो बहुत ऊंचे उड़ते हैं, ऊंचे नहीं मतलब दूर तक उड़ते हैं, जैसे कि पिजन हो गया, क्रो हो गया, ये बहुत दूरी तक जाते हैं। फिर इसी में आपने पढ़ा था कि कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, बहुत कम उड़ते हैं, बहुत शॉर्ट उड़ते हैं, जैसे हमारी कॉक हो गई, हैन हो गई, ये शॉर्ट उड़ते हैं। कुछ बर्ड्स होती हैं जैसे ईगल, वल्चर और काइट होते हैं, ये बहुत ऊंची उड़ान भरते हैं, ग्रेट हाईएस्ट होती उड़ान करते हैं ये, ठीक है, ये दूर से ही अपने शिकार को देख लेते हैं। फिर आपने पढ़ा था कि जैसे स्पैरो होती है वो बहुत नीचे ही उड़ती है, ये ज़्यादा ऊपर नहीं उड़ती है। कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं बच्चा जो उड़ान नहीं भरते हैं, बिल्कुल भी नहीं उड़ते हैं, इनको हम कहते हैं फ्लाइट लाइस बर्ड, जो उड़ते नहीं हैं, जैसे कीवी, ऑस्ट्रिच और पेंगुइन, ये उड़ते नहीं हैं। कुछ बर्ड्स होते हैं जो वाटर में ही रहते हैं, वाटर में ही उड़ स्विमिंग करते हैं, जैसे डक्स हो गया, स्वान्स हो गया, गुल्स हो गया, ये क्या करते हैं, बर्ड्स में ही, पानी में ही रहते हैं। इसमें आपने feet and claws of birds, आपने देखा था कि पक्षियों के क्या होते हैं, पंख, वो पैर अलग-अलग होते हैं। वो इसमें आपने डिफरेंट टाइप्स की अपने बर्ड्स पढ़ी थी, perching birds, climbing birds, preying birds, scratching birds और वॉर्निंग बर्ड्स, ये अलग-अलग पढ़ी थी। स्विमिंग बर्ड्स भी होती है इसमें। फिर इनकी फूड हैबिट भी अलग-अलग प्रकार की होती है, जैसे इनकी चोंच होती है वैसे इनकी फूड हैबिट होती है। इनके चोंच भी अलग अलग प्रकार की होती है। Short, hard and horny beaks होती है, हुक्ड बीक होती है, strong sharp and hooked beak होती है, स्ट्रॉन्ग एंड हैवी बीक होती है। इसी प्रकार से इनके पंजे भी अलग अलग प्रकार के होते हैं। तो इसमें आधा काम हमने कल कर लिया था। Now turn your page number fifty two. ये पेज नंबर आपका जो फिफ्टी टू है, इसमें हमने ये वाला पोर्शन कल कर लिया था। आज हम करेंगे ये वाला, mark tick for the correct and cross for the wrong estimate. ये देखिए आपके लिए यहाँ पे लिख रखे हैं ये वाला, आज की डेट एटीन डेट डाल के आप ये करेंगे। Mark tick for the correct and cross for the wrong estimate in the box. अब देखो बेटा, फर्स्ट वाला है a swallow has a strong and chisel shaped beak. जो निगलने वाली चिड़िया होती है उनकी क्या होती है, स्ट्रॉन्ग और सीजल शेप्ड की बीक होती है। तो it's strong, ये रॉन्ग है, उनकी ऐसी बीक नहीं होती है। सेकेंड वाला, a duck has a broad and a flat beak. Yes, duck की क्या होती है, ब्रॉड, चौड़ी और फ्लैट कलर की बीक होती है, चोंच होती है। थर्ड वाला है birds like kiwi, emu and ostrich do not fly at all. Yes, ये भी राइट होगा कि जो जैसे चिड़िया कीवी होती है, ईमू होता है, ऑस्ट्रिच होता है, ये उड़ते नहीं हैं, इन्हें फ्लाइटलेस बर्ड कहते हैं। फोर्थ वाला है a bird bones are hollow and filled with ears. It's right. Fourth वाला भी आपका राइट होगा। जो चिड़िया होती हैं वो अपने बोन्स को चिपका देती हैं और फिर उसके बाद क्या करती हैं, उड़ान भरती हैं। फिफ्थ वाला है eagle, vulture and kite are called preying birds. Yes, ये भी राइट होगा। जो ईगल होती है, वल्चर होती है, काइट होती है, आपको पढ़ा था ये इनकी ये क्या करती है, शिकारी पक्षी होती हैं, ये शिकार करते हैं, यानी कि ये बहुत ऊंचे उड़ के भी अपना नीचे जो ज़मीन में शिकार होता है, इनकी आंखें इतनी तेज़ होती हैं कि वहाँ से ये देख लेती हैं। Now turn your page. अब यहाँ पे देखिए, find out the odd one in the group. आपको यहाँ पे ग्रुप दे रखा है, आपको जो ऑड वन है, जो एक इसमें से अलग है, उसको आपको अलग करना है। सबसे पहले है स्पैरो, पीकॉक और स्लॉथ। तो आपको पता है स्पैरो और बीक की, स्पैरो और पीकॉक की बीक क्या होती है, एक जैसी होती है, तो इसमें स्लॉथ क्या है, अलग प्रकार का है, बर्ड है, तो ये निगलने वाला बर्ड है, तो इसको हम अलग करते हैं। सेकंड वाला है काइट, हॉक और सनबर्ड। आपको पता है कि काइट और हॉक की बीक तो सेम होती है, लेकिन सनबर्ड की क्या होती है, लॉन्ग, थिन और पॉइंटेड होती है, तो सनबर्ड को हमने अलग कर दिया। थर्ड है क्रो, स्पैरो एंड पैरेट। तो इसमें आपको पता है स्पैरो और पैरेट की लगभग एक जैसी होती है, क्रो की हमारी अलग होती है। और फोर्थ वाला है eagle, woodpecker and vulture. Different type of claws, यहाँ पे अपने पंजे बताने हैं। तो आपने वुड पीकर जो हमारा होता है इसके पंजे अलग होते हैं, तो वुड पीकर को अलग कर देना है।
फिफ्थ वाला है आपका काइट, ऑस्ट्रिच और कीवी। फ़्लाइट यानी कि उड़ान, कौन सा बढ़ते हैं? तो इसमें आएगा काइट, यानी कि काइट ही उड़ता है, बाकी ऑस्ट्रिच और कीवी होता है ये नहीं उड़ता है, ये ज़मीन में ही रहता है। तो इस प्रकार से आपको उसको अलग कर देना है जो इस ग्रुप का नहीं है। Now turn your page, अब निकालिए बेटा बुक में पेज नंबर फिफ्टी थ्री, इसमें प्ले वे एक्सरसाइज है, इसको आप अपने बुक में करेंगे। Given below are picture of the beaks and claws of some birds. यहाँ पे आपको कुछ की चोंच दे रखी है और कुछ के आपको पंजे दे रखे हैं। Match the bird with type beak in a column A. आपको कॉलम ए में क्या करना है, चोंच मिलानी है और कॉलम बी में आपको पंजे मिलाने हैं। तो आप देखते हैं कौन से प्रकार के क्या है। हुक्ड बीक, जो हमारी हुक्ड बीक होती है, आपको पता है हुक्ड बीक कौन सी होती है, जो शौकीन पक्षी होते हैं, ये देखिए इसे कहते हैं हुक्ड बीक। ये पैरेट की हमारी क्या होती है, हुक्ड, यानी कि आप इसमें वन लिखेंगे। ओके, फिर आता है long and pointed beak. Long लंबी और पॉइंटेड, इसकी पॉइंटेड है तो यहाँ पे आप टू लिखेंगे, long and pointed beak. Broad and flat beak, broad और फ्लैट होती है आपकी डक की, तो आप यहाँ पे लिखेंगे ये वाला थर्ड वाला। And strong and heavy beak, strong और हैवी होती है हमारे वुड पीकर की, जो पेड़ को भी, पेड़ में भी छेद करके वहाँ से अपना शिकार, वो कीड़े मकोड़े इंसेक्ट छोटे छोटे उनको खा लेता है। अब कॉलम बीक में आपको क्लॉज को आइडेंटिफाई करना है। नेम ऑफ बर्ड्स, डक, तो डक की कौन सा है, डक फिफ्थ नंबर पे है, तो डक का है ये वाला क्लॉज। आपको पहले बताया था डक कहाँ रहती है, पानी में रहती है, तो उसके जो पंजे होते हैं वेब्ड होते हैं, जालीदार उसके पंजे होते हैं। उसके बाद आएगा हैन, हैन के होते हैं स्क्रैचिंग क्लॉज, स्क्रैच करते हैं तो, तो सिक्स्थ वाला ये है। उसके बाद आता है हॉक, हॉक में होता है ये वाले पंजे होते हैं इनकी, थ्री आगे के लिए, वन पीछे के लिए, और उसके बाद क्रो का ये वाला, फोर एट्थ वाला ये वाला। इस प्रकार से ये आप अपने ही बुक में ही फिल करेंगे, बाकी एक्सरसाइज अपनी कॉपी में करेंगे और इसकी क्वेश्चन आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ओके।